हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो CSIR पॉइंट और आज का टॉपिक है ग्लाई आक्षिलेट साइकल सबसे पहले बात करेंगे यूनिक एंजाइम के बारे में तो ग्लाई आक्षिलेट के जो यूनिक एंजाइम होते हैं वो दो होते हैं मेलेट सिंदेस में एंजाइम होता है आई इसो सि्तृट यूनिक फिर बात आते हैं ग्लाई आक्षिलेट साइकल किसमें प्रेजेंट रहता है और किन किन में अपसेंट रहता है कि जो इनंग जो लिट्त रेती है उसे पहते हैं कि तो यूर्ज़ूलीयर साइकिल ने में पहते है और क्योंक टो फितियों और कि आधीजींच कि आधी होते हैं तो इसमें इसे दाधी साइकल उसका टीमिल acabarी होता है जो यूनिक एंजाइन होते हैं ग्लाइं uglier gene 제के mild synthese और isocyturant liens ये क्या होते हैं। बर्टीबरेट में %27 बर्टीबरेट में अक्रीटांच है और जाक्ध बर्टीबरेट में और नहीं क्यों पाए जाते हैं। फिर बात ही आते हैं कि Glyoxylate cycle होती किसमें है तो Glyoxylate cycle का जो क्रेंस है वो होती है Glyoxysome Glyoxysome जो है वो एक Specialized Paroxysome होता है और सेल में जो Glyoxysome का development होता है वो केवल तब ही होता है जब किसी केवल और केवल यह won't get Sheet Tissue में इनका डवलप मेंट होता है कभी भी ऐस नहीं होगा कि plant पूरे time या फृर किसी भी टीसु में ग्लाइ्य औकसु में बन जाते हैं सा विब्लकुल भी नहीं है ग्लाइय吗 ग्लायोक्सिसोम का formation, seed tissue में होता है पहने चीज, दूसरी यह होती है, तम होता है जब वो seed germinate कर रहा होता है, तो यह हो गया कि किसमें यह होता है, फिर next हम लोग बात करेंगे कि, जब seed germination हो रहा होता है, तो उस समय ग्लायोक्सिसोम कैसे important role play करता है, तो देखते हैं, जब भी कोई seed की बात करी जा, तो seed पे क्यों होता है, seed oil प्रेजिंट रहता है, और seed oil जो होता है, तो यह जो seed oil होता है, ट्राइसाइल, ग्लिसरॉल की फॉर्म में होता है, और जब seed का germination हो रहा होता है, तो यह जो seed oil है, ट्राइसाइल, ग्लिसरॉल है, लाइफ एज की प्रेजिंट में इनका breakdown हो जाता है, और यह तूट जाते हैं, फैटी एक्सिड में, ट्रैक, तो फैटी एसीड में इनका breakdown हो जाता है, जर्मिसरॉन के दो हो, फिर यह फैटी एसीड कहान चले जाते हैं, ग्लाइट आक्सिल सोम, जाने के बाद, यह फैटी एसीड क्या करते हैं, ग्लाइट इनकाष़ियर साइकल में इंवाल्व होते हैं कैसे देखते आदे यह ग्लाई ऑक्सिलेट यह आपनों ने बनाया है ग्लाई ऑक्सिसोल इंटर करने के बाद क्या होता है कि इनका बीटा ऑक्सिडेशन होने के बाद यह किसमें तूचाते हैं फर्मेशन होता है यह फॉर्मेशन होता है 가능 सिंटेज्य के प्रेजिस में टिक, सिट्रेट सिंधेज की प्रजर्जर्ज में, उसके बाद क्या होता है, सिट्रेट का आइसो मेलाजर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर और ग्लाइओक्सिलेट में और जो एंजाइम होता है आइसो सिट्रेट लाइएज ठीक तो आइसो सिट्रेट लाइज की प्रेजिंस में सकसी नेट और ग्लाइज अक्सिलेट में टूट जाता है जो इसका ब्रेकडाउन हो जाएगा फिर ग्लाइज अक्सिलेट क्या करता है कि जो सेकेंड मॉल्क्यूल अस्तिल को एंजाइम है जो इस्तिल को एंजाइम एक के साथ कंडेंस होके मैलेट का फॉर्मेशन करता है एंजाइम क्या हो जाएगा मैलेट सिंथेज मैलेट सिंथेज की प्रेजन में ग्लाइज अउजलेट सेकेंड मॉल्क्यूल अस्तिल को एंजाइम के साथ कंडेंस होके मैलेट फॉर्म बनाता है फ्र मैलेट का ऑकिसीडियेजन हो जाता है और जहर शेट में और एंजाइम हो जाएगा मैलेट इःडियोजनेस मैलेट इःडियोजेज because his oxidation हो रहा है तो आप्सीडियेशन में में क्या होता है मैंसा हश एचपलस हीमोव होते हैं जब H plus remove होता है तो वो H plus receive कर लेता है NAD plus जब ही H plus लेगा तो इसमें convert हो जाएगा NADH में चीक है तो यह क्या होता है complete glyoxylate cycle होती है glyoxysome में जब seed generation हो रहा होता है तो glyoxysome में दो process होते हैं first process क्या होता है जो fatty acid जो seed oil में जो टूटता है जो fatty acid में जब टूटता है तो सबसे पहने glyoxysome में उस fatty acid का beta oxidation होता है तो first step तो होता है beta oxidation का second step में क्या होता है glyoxysome में glyoxylate cycle होती है उसके बाद जब seed generation हो रहा होता है तो glyoxylate cycle में जो succinate बना है यह succinate move कर जाता है माइट्रो कॉंडिला में यह succinate का चला जाएगा माइट्रो कॉंड्रिया में यह जाएगा माइट्रो कॉंड्रिया के मैट्रेक्स में जो सिट्रिक्स यह साइकल हो रही होती है उसमें इंटर कर जाएगा सक्सिनेट फिर सिट्रिक ऐसी cycle में यह succinate किसमें कंवर्ट हो जाएगी फ्यूमरेट में फ्यूमरेट के बाद इसका कंवर्जन होता है मैलेट में और फिर यह मैलेट माइट्रो कॉंड्रिया के मैट्रिक्स से निली जो के कहा जाएगा साइटोसॉल है साइटोसॉल यह हो गया साइटोसॉल और यहां यह तो जाएगा माइटो कॉंड्रिया साइटोसॉल में आने के बाद मैलेट का ऑक्सिडेशन हो जाता है और जैलो एसिटेट में साइटोसॉलिक मैलेट डी हाइटोजनेस की ब्रेजिक्स में फिर यह ऑग्सेल वेश्टेट से क्या होगा से यह तो रिमूव हो जाएगा और यह कंवर्ट हो जाएगा फ्रक्टोज सिक्स फास्पेट का कंवर्जिन होगा ग्लूकोस भास्पेट में और इस तरीके से यह फ्रक्टोज और इधा से यह यह ग्लूकोस यह किसमें कंवर्ट हो जाएगे शुक्रोज में तो यह बना है यह कहां चला जाएगा जो जब डबलपिंग रूट और सूट उसमें चला जाएगा उसको वहां क्या करेगा नेजी प्रोवाइट करेगा जिसकी बज़ेश उसकी ग्रोथ होगी तो क्या होता है फिसे बादेख लिए घाप जिसाइप करेंगे जाएगा इन फैटी ग्लाई-अक्षिदेशन टूट जाएगा उसकी लिएग ऐसेद करेंगे ग्लाई-यौक्सी जाने के बाद इन फैटी असिड़ का बीटा ऑक्सी डेसन होता है और ये अस्टिड को उइंजा मेल्य ज्यांरों सेत्युऌ को बे इस का सहरे जो सब्सक्राइब हो और दूसर और ग्लाइजलेड को मेलेट का अक्सेल की प्रजिनस में अ कि अखेलोचि युट्य वेके साथ कंडेंस होके मैलेट हिंथेज की प्रजिनस में मैलेट के अयुक्य ayr्ट को बने मेलेट को उयुक्ता麼 है तो उसमें क्यों होता है तो डो मॉलेक्योफ को इंन्जाय एक लगते व्रों मोलोफ इसकोंटाthis में उसकी बात करीदिया किनकी जब स्कृवर्यक्षाइर साहिकिनल सWould सब्सक्राइब को जाएब एक इसे हो एक तो फिर यह सब्सक्राइब क्या करेंगा सब्सक्राइब में आएगा जाई आने के बाने अमस्त का ऑकस ब्रव bölव अओधिये व्लयुव। है मुझेल प्रयू ऑस फैट उतठाइगा फिर घ्रायेश के तुर्ढ quindi ग्लुको नियो जैब डिस तुर्डेश की फ्रेक्टोषा सोगह था ग्लुकोज 6-phosphate बनाएगा और फिर फ्रेक्टोज और ग्लुकोज आपस में कंडेंस होके सुख्रोज बनाएगे तो यह सुख्रोज फ्रोय थूर्ट ट्रांसलोकेट होगा जो ग्लॉइंग प्लॉंग लिए के उसकी प्लांट प्लांट आपने स स्यावेट dal केना नोश्रण बंसकों बीक्ट श स्यावेग बीपधा करartet तो इन फोर्थ पात्वे के कॉमिनेशन के बाद जाके जो एक सीड में जो सीड ओल फार्द किसमें कंवर्ट होता है सबसे अल्टिमेटली वह जाता है सुक्रोज में और उसी सुक्रोज की प्रेजंस में फिर क्या करता है सीड ग्रो करने लगता है जब उसमें पत्तियां डबलब हो जाते हैं तो उस समय फिर ग्लाइ ऑक्सिसोम का जो फॉर्मेसन है वो क्या होता बंद हो जाता है उसके बाद फ्लांट के अगर तो फोटो सिंथासिस इनिसियेट करना सूर कर देता है थैंक यू